Devbhoomi Uttarakhand के निवासियों को मैं राज्य के स्थापना दिवस की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। जो साथी राजभवन में हैं उनका विशेष रूप से अभिनंदन। आज ही के दिन सन 2000 में Uttarakhand देश का 27वां राज्य बना था। उस समय मैं भी संसद का सदस्य था। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी स्वयं इस बात को सुनिश्चित कर रहे थे कि नए राज्य के साथ इस पवित्र भूमि में एक नए अध्याय की भी शुरुआत हो। उस दिशा में अपनी प्राचीन परंपरा, विरासत और आधुनिकता को समेटे हुए Uttarakhand ने विकास के नए शिखर को छुआ है। 9 नवंबर 2000 में जब यह नया राज्य बना तब इसका नाम उत्तरांचल रखा गया था, जिसके बाद बदलकर Uttarakhand किया गया। हिमालय का यह आंचल प्राचीन काल से ही भारत की एकता का प्रतीक माना जाता रहा है। कालिदास ने अपने रघुवंश में, महाकाव्य रघुवंश में लिखा, अति उत्तरस्याम विश्वदेवात्मा हिमालयो नाम नागाधिराज। इस प्रतीक को भारतवर्ष की आत्मा से जोड़ने का काम माँ गंगा ने किया, जिसकी मूल धारा का स्रोत भी देवभूमि है। यह 3892 मीटर की ऊंचाई पर गौमुख में गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। Uttarakhand में कई छोटी छोटी धाराएं जैसे अलकनंदा, धौली गंगा, पिंडर, मंदाकिनी गंगा के मुख्य स्रोत भी कहे जाते हैं। Uttarakhand से निकलकर बंगाल की खाड़ी तक बहती माँ गंगा अपनी 2525 किलोमीटर की यात्रा में एक पूरी सभ्यता को जोड़ती हैं और करोड़ों तीर्थयात्रियों और आध्यात्मिक यात्रा को सफल बनाने में भी अपना विशेष योगदान देती हैं। और तभी गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा कि जो गंगा जल आन चढ़ाहीं, सो साजुन्य मुक्ति नर पाहीं। और इसलिए मुझे लगता है कि मुक्ति का मार्ग देवभूमि से ही निकलता है। Uttarakhand कोई मात्र एक साधारण भौगोलिक क्षेत्र नहीं है, बल्कि ये भारत की जीवन ऊर्जा का स्रोत भी है। गंगा और यमुना के उद्गम स्थल गंगोत्री, यमुनोत्री, विष्णु भगवान को समर्पित बद्रीनाथ और भगवान शिव को समर्पित केदारनाथ मिलकर ये छोटा चार धाम बनाते हैं, जो हमारी संस्कृति में सबसे पवित्र तीर्थ स्थल माने जाते हैं। जागेश्वर मंदिर देश के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। इसके अलावा रुद्रनाथ, नैना देवी, मनसा देवी, हर की पैड़ी, गौरीकुंड, ज्वाला देवी, नंदा देवी, हेमकुंड साहब, रीठा मीठा साहिब, जैसे अनेक पवित्र स्थलों ने Uttarakhand की आध्यात्मिक ऊर्जा को अद्वितीय बनाने का काम किया है। ऐसा माना जाता है कि हेमकुंड साहब में पूज्य गुरु गोविंद सिंह जी ने दस वर्षों तक साधना स्वयं की थी। स्वामी विवेकानंद जी को इस देवभूमि से विशेष लगाव था और उन्होंने अपने जीवन काल में पांच बार Uttarakhand के विभिन्न स्थानों की यात्रा की। गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर को कुमायूं ने बहुत ही आकर्षित किया था और अपनी कालजयी रचना गीतांजलि के कुछ हिस्से गुरुदेव ने Uttarakhand के बारे में उसका जिक्र किया है, उसमें जिक्र किया है। अगर आप नाम गिनते जाएंगे तो अध्यात्म हो, कला हो, साहित्य हो, शायद ही कोई हस्ती हो जो देवभूमि से अछूती हो। और इसलिए व्यक्तिगत रूप से मैं Uttarakhand को ईश्वर के आशीर्वाद के रूप में देखता हूँ, क्योंकि यह सदियों से तपस्या की भूमि रही है। देश विदेश से साधक आध्यात्मिक खोज के लिए यहाँ आते रहे हैं और आज भी हरिद्वार, ऋषिकेश जैसे पवित्र स्थल और पूज्य आदि शंकराचार्य जी का इस धरती को मिला हुआ आशीर्वाद मानव समाज की मुक्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। बहुत से साथियों को शायद मालूम होगा कि बद्रीनाथ में ही पूज्य आदि शंकराचार्य ने ब्रह्मसूत्र के शांकर भाष्य की रचना करके भारत भूमि को एक सूत्र में पिरोने का प्रयत्न किया था। गढ़वाल के जाने माने इतिहासकार डॉक्टर शिव प्रसाद नैथानी ने आदि शंकराचार्य जी पर गहन शोध करने का काम किया। उनकी काशी से हरिद्वार, ऋषिकेश, व्यासचट्टी, ब्रह्मपुर, देवप्रयाग, नंदप्रयाग की यात्रा का विस्तृत वृत्तांत भी लिखा है। Uttarakhand की पवित्र भूमि पर आदि शंकराचार्य जी की यात्रा दरअसल भारत भूमि की विविधता में उसकी एकता की एक स्पष्ट झलक देती है। उन्होंने कहा था, न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोहो, मदे नैव मे नैव मात्सर्य भावः, न मे मृत्यु शंका न मे जाति भेद, चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम। अर्थात राग, द्वेष, अहंकार ये हमारा स्वभाव नहीं है और न ही जाति पाति के भेद हमारी परंपरा का हिस्सा है। हमारी परंपरा कहती है कि हर एक जीव में शिव का तत्व है, शिवत्व है। जीवन का ये सबसे बड़ा दर्शन, मैं कहूँ कि सबसे बड़ी फिलॉसफी Uttarakhand देवभूमि से आदि शंकराचार्य ने मानव समाज को दी थी और आज विश्व कल्याण के लिए हर एक राष्ट्र भेद समाप्त करने वाले इस दर्शन को अपनाने की कोशिश कर रहा है। अतुलनीय सौंदर्य के लिए विख्यात पर्यटन स्थलों के अलावा Devbhoomi Uttarakhand को कला और साहित्य के जीवंत ऊर्जा क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है।
चाहे वो सुमित्रा नंदन पंत हो, मनोहर श्याम जोशी हों, शिवानी हो, लीलाधर जुगड़ी, अनेक लोगों के नाम देश जानता है। रस्किन बॉन्ड का कर्म क्षेत्र भी Uttarakhand ही रहा है। कुमाऊनी और गढ़वाली लोक साहित्य का अपना एक अलग विशिष्ट स्थान है। मुझे प्रसन्नता है कि आज देश विदेश के अनेक शोधार्थी गुमानी पंत, कृष्णा पांडे जैसे रीतिकालीन व्यक्तियों, व्यक्तित्वों पर शोध कर रहे हैं। Uttarakhand का एक और पहलू है जिसकी चर्चा मेरे पूर्व के वक्ता ने की। राष्ट्र सेवा में इस प्रदेश ने अपना अप्रतिम योगदान दिया है। आज राजभवन में बीएसएफ के हमारे बहादुर जवान मौजूद हैं। वो इस बात से वाकिफ़ हैं कि देवभूमि का शायद ही कोई ऐसा गांव होगा जहां का कोई जवान आर्मी या सीएपीएफ का हिस्सा न हो। अभी मेरे पूर्व भी बताया गया कि आर्मी की दो रेजिमेंट गढ़वाल और कुमाऊं देवभूमि से ही निकल, निकले हैं और Uttarakhand के राष्ट्रभक्त वीर सपूतों ने भारत की एकता अखंडता को कायम रखने के लिए बढ़ चढ़ करके अपना अप्रतिम योगदान दिया है। आवश्यकता पड़ने पर अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान भी किया है। मैं मानता हूँ Jammu Kashmir में शांति और विकास के लिए भी Uttarakhand के अनेक वीरों ने अपना रक्त बहाया है। अभी इसी वर्ष जुलाई में Uttarakhand के पांच वीरों ने Jammu Kashmir में माँ भारती की सेवा करते हुए अपनी कुर्बानी दी थी। अगस्त में आतंकवादियों से मुठभेड़ के दौरान Uttarakhand के ही कैप्टन दीपक सिंह शहीद हुए थे। आज भी देवभूमि के सैकड़ों वीर सपूत पूरी कर्तव्यनिष्ठा से Jammu Kashmir में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। आज इस अवसर पर मैं उनकी वीरता और सेवा भावना को सत सत नमन करता हूँ। भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी पिछले दस वर्षों में Devbhoomi Uttarakhand में एक नई आर्थिक क्रांति आवे इसका प्रयास किया है। और आज सुबह मैं उनका संदेश देख रहा था, उन्होंने कहा कि आने वाले 25 वर्ष पूरे हो रहे हैं और अगले जो 25 वर्ष हैं वो Uttarakhand के लिए ऐतिहासिक होंगे। दस वर्षों में Uttarakhand ने अपने भौतिक और सामाजिक बुनियादी ढांचे को विकसित करने में अनेक नई पहल प्रारंभ की है। इनमें से कुछ इनिशिएटिव ऐसे हैं जिन्हें आज़ादी के बाद से अब तक की सबसे बड़ी पहल के रूप में भी देखा जा रहा है। रिकॉर्ड संख्या में ग्लोबल इन्वेस्टर्स आज Uttarakhand में आ रहे हैं। Uttarakhand के मूल निवासी और आईआईएम जम्मू तथा आईआईटी जम्मू में शिक्षा ले रहे विद्यार्थी यहाँ मौजूद हैं। मुझे विश्वास है कि प्राकृतिक संसाधनों और मानव पूंजी, ह्यूमन रिसोर्स दोनों में ज़बरदस्त विविधता और समृद्धि से भरपूर देवभूमि की प्रगति और खुशहाली में आप सभी भी अपना अमूल्य योगदान देंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं एक बार पुनः Devbhoomi Uttarakhand राज्य के स्थापना दिवस की आप सबको हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं और Uttarakhand के हर नागरिक को भी अपनी ओर से शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। जय हिंद, जय भारत।